नमस्कार दोस्तों, मैं प्राची Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का बेहद स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में हम टारगेट Prelims 2022 करंट अफेयर पर चर्चा करेंगे, जिसके तहत हम 9 से लेकर 10 मार्च के करंट अफेयर को Prelims के दृष्टिकोण से देखेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करना चाहती हूँ, देखिए अगर आप हमारी टीम के काम को सपोर्ट करना चाहते हैं, अगर हमारे द्वारा बनाए गए वीडियोस आपकी पढ़ाई में आपको हेल्प कर रहे हैं और हिंदी माध्यम में एक ऑथेंटिकेट कंटेंट उपलब्ध कराने का हमारा प्रयास सफल हो रहा है, तो आप हमारे वीडियोस को हिंदी माध्यम के अभ्यर्थियों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे जितनी भी इनिशिएटिव हैं वो कंटिन्यू रहने वाले हैं और निकट भविष्य में हम और भी ज़्यादा इनिशिएटिव्स आप लोगों के लिए लाने वाले हैं। अभी जो टॉपिक Prelims के लिहाज से इंपॉर्टेंट होते हैं उनको हम टारगेट पीटी में कवर करते हैं। जिन टॉपिक्स पे एक एनालिटिकल डिस्कशन की ज़रूरत होती है, कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की ज़रूरत होती है, उनमें हम करंट अफेयर पे जो है डिस्कशन करते हैं और गवर्नमेंट स्कीम का एक इनिशिएटिव भी हमारे द्वारा लाया गया है। इसीलिए अगर वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो मेरी टीम बहुत मेहनत करके आपके लिए ये कंटेंट प्रिपेयर करती है, उनको जो है लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिए, साथ ही जितना ज़्यादा हो सके आप इन वीडियोस को शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हमारा जो पहला टॉपिक है वो है STREE MANORAKSHA PROJECT. ठीक है, देखिए ये जो महिला और बाल विकास मंत्रालय है, इसके अंदर जो राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य और तंत्रिका विज्ञान संस्थान बेंगलुरु में स्थित है, इसके सहयोग से ये प्रोजेक्ट जो है चलाया जा रहा है। इसका उद्देश्य क्या होगा, जो महिला है उनके मानसिक स्वास्थ्य की देखभाल करना इसका उद्देश्य होगा। देखिए जो वन स्टॉप सेंटर के अधिकारी होंगे उनकी क्षमता का निर्माण किया जाएगा, ऑफिसर्स की कैपेबिलिटी को बिल्ड करने पे काम किया जाएगा, ताकि जो हिंसा उत्पीड़न के शिकार महिलाएं हैं उनको वो और ज़्यादा अच्छे तरीके से मदद कर सके। इसके अलावा इन अधिकारियों को स्वास्थ्य बीमा भी गवर्नमेंट जो है प्रोवाइड करेगी। देखिए इसके तहत क्या होगा कि जो हिंसा की शिकार महिलाएं हैं या फिर जो संकट का किसी सामना कर रही हैं उनको त्वरित न्याय उपलब्ध कराने के लिए नारी अदालत की स्थापना पर भी विचार करने का जो है एक गवर्नमेंट की तरफ से विजन देखने को मिल रहा है। तो STREE MANORAKSHA PROJECT आप ध्यान रखिएगा और साथ में नारी अदालत ध्यान रखिएगा, किस मिनिस्ट्री के द्वारा चलाया जा रहा है, किस इंस्टीट्यूट के सपोर्ट से चलाया जा रहा है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक UPI 123PAY, ये क्या है? देखिए हमारी जो ग्रामीण आबादी है वहाँ सबके पास तो स्मार्टफोन अवेलेबल नहीं है, ना ही इंटरनेट कनेक्टिविटी की सुविधा हर जगह है। देखिए भारत में अभी भी एक डाटा है कि करीब 40 करोड़ लोग जो है फीचर फ़ोन का उपयोग करते हैं। फीचर फ़ोन कौन सा होता है? वही नोकिया का फ़ोन जिसमें हम सांप वाला गेम नहीं खेला करते थे, स्मार्टफोन से अलग जो सिंपल फ़ोन्स होते हैं। तो 40 करोड़ लोगों के पास अगर अभी भी फीचर फ़ोन है तो उनको भी डिजिटल अर्थव्यवस्था में जोड़ने के लिए कुछ ऐसा करना होगा कि जो फीचर फ़ोन के माध्यम से हो जाए, उसके लिए स्मार्टफोन की आवश्यकता ना पड़े। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए UPI 123 पे ये जो है सरकार लेके आई है। इसमें जो यूज़र्स होंगे वो बिना इंटरनेट के और बिना स्मार्टफोन के भी यूपीआई प्लेटफॉर्म के माध्यम से भुगतान कर सकते हैं। इससे क्या होगा, नकदी रहित अर्थव्यवस्था में ज़्यादा से ज़्यादा लो, लोगों को जोड़ने में मदद मिलेगी। ठीक है, इसके साथ देखिए ट्वेंटी फोर सेवन हेल्पलाइन सुविधा दी गई है, जहाँ पे लोगों को क्या किया जाएगा, जागरूक और शिक्षित किया जाएगा। उसका नाम है डिजी साथी। ठीक है, तो कभी अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लें कि डिजी साथी क्या है तो उसका ध्यान रखिएगा। देखिए फीचर फोन उपयोगकर्ता अब इससे क्या-क्या कर सकेंगे, तो बहुत सारी फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल चीज़ें जैसे कि लेन देन, पर्सन टू पर्सन भुगतान, बिलों का भुगतान, डीटीएच और मोबाइल फ़ोन का टॉपअप और साथ ही साथ यूपीआई का पिन सेट करना, बदलना, खाते की शेष राशि के बारे में जानकारी प्राप्त करना, ये सारी चीज़ें इस UPI 123 पे के तहत हो सकेगी। तो ध्यान रखिएगा फीचर फ़ोन के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए गवर्नमेंट इसको लेकर आई है। नेक्स्ट टॉपिक है global centre for traditional medicine. Traditional medicine यानी कि जो परंपरागत दवाइयाँ होती हैं, इनके लिए एक वैश्विक केंद्र का निर्माण जो है सरकार के द्वारा किया जा रहा है। किसके? देखिए भारत सरकार ने विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ एक समझौता किया है, जिसके तहत उन्होंने ये कहा है कि जो गुजरात का जामनगर है वहां पर अपनी तरह का पहला इस तरह का एक सेंटर जो है खोला जाएगा। इससे क्या होगा, विश्व के अंदर जो पारंपरिक चिकित्सा प्रणाली है उसको बढ़ावा देने के लिए, प्रमोट करने के लिए, लोगों को उसके बारे में अवेयर करने के लिए एकमात्र वैश्विक ग्लोबल आउटपोस्ट सेंटर, ठीक है, यानी कि ग्लोबल आउटपोस्ट सेंटर जो है बनाया जाएगा। और ध्यान रखिएगा ये एकमात्र है अपने आप में। ठीक है, तो इतनी चीज़ों को अगर आप जानते हैं तो इस टॉपिक से कोई प्रश्न आएगा तो आप कर पाएंगे। कौन सी मिनिस्ट्री है, तो अगर ट्रेडिशनल मेडिसिन की बात हो रही है तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष जो है इसकी नोडल एजेंसी होगी। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। जो नेक्स्ट टॉपिक है वो समर्थ नाम के एक इनिशिएटिव के बारे में है। देखिए जो विशेष उद्यमिता प्रोत्साहन अभियान समर्थ, हुआ क्या है, देखिए महिलाओं को सब रोजगार के अवसर देने के लिए, उन्हें आत्मनिर्भर बनाने के लिए, स्वतंत्र बनाने के लिए इस प्रोग्राम को जो है शुरू किया गया है। ठीक है, किसके द्वारा, तो नाम से ही पता चल रहा है, मध्यम लघु और सूक्ष्म उद्योग मंत्रालय के द्वारा। ठीक है, अब इस समर्थ प्रोग्राम के तहत महिलाओं को जो आप प्रमोट करना चाह रहे हैं तो क्या-क्या बेनिफिट आप उनको देंगे, तो ध्यान रखिएगा। एक तो मंत्रालय क्या करता है, एक निःशुल्क कौशल विकास कार्यक्रम आयोजित करता है। इसके तहत जो 20% सीट होंगी वो महिलाओं को ही आवंटित की जाएंगी।
इसके अलावा जो घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय एग्जीबिशंस होती हैं, वहाँ पर जो MSME व्यापार प्रतिनिधि मंडल भेजे जाते हैं तो उसमें से 20% उन प्रतिमंडलों को भेजा जाएगा जिस MSME का ओनरशिप एक महिला के पास होगी। तो 20-20% का ये रेशो रहने वाला है, यानी कि अगर कोई अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर प्रदर्शनी लगी है जहाँ पर आपको अपने प्रोडक्ट को दिखाना है तो गवर्नमेंट प्रतिनिधिमंडल जो है भेजती है, तो 20% उन MSME को भेजा जाएगा जिनकी ओनर महिलाएं होती हैं। इसके अलावा देखिए जो राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम एनएसआईसी है, उसकी जो वाणिज्यिक योजनाएं हैं उनमें वार्षिक प्रसंस्करण शुल्क पर 20% की छूट महिलाओं को प्रदान की जाएगी। इसके अलावा ग्रामीण और उपशहरी क्षेत्र, ठीक है, उसकी करीब साढ़े सात हजार महिलाओं को 2022-23 में प्रशिक्षण दिया जाएगा। तो ये कुछ लाभ है जो जो है इस समर्थ स्कीम के तहत महिलाओं को दिए जाएंगे, ध्यान रखिएगा। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है Urban Farming से रिलेटेड, ठीक है। Urban Farming यहाँ पे देखिए पिक्चर्स दिखाई गई है। तो बेसिकली दिल्ली सरकार ने Urban Farming को बढ़ावा देने का निर्णय लिया है। दिल्ली में Urban Farming की जो तकनीकें हैं उन पर विचार विमर्श करने के लिए अप्रैल में एक शहरी नियोजन गोलमेज सम्मेलन का आयोजन जो है किया जाएगा और इस पहल की नोडल एजेंसी कौन होगी, तो बागवानी विभाग होगा, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है, तो देखिए Urban Farming के प्रति लोगों को जागरूक करना। तो दिल्ली सरकार क्या कर रही है, लोगों को अवेयर करने के लिए, उनको ट्रेन करने के लिए दिल्ली पर्यावरण संरक्षण समिति का गठन कर रही है। ये समिति जो इन कामों को हैंडल करेगी, ये आप समझ गए। अब देखिए Urban Farming क्या होती है ये जान लेते हैं। देखिए Urban Farming या अर्बन एग्रीकल्चर भी बोलते हैं या अर्बन गार्डनिंग भी बोलते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये होता है शहर और उसके जो आसपास का एरिया है वहाँ पे खाद्यान्नों को उपजाया जाए, उनका प्रसंस्करण किया जाए, उनका वितरण किया जाए। जनरली ये माना जाता है कि शहरों में खेती नहीं होती है, गांवों में जाके जो है खेत की ज़मीन होती है अच्छी खासी, वहाँ पे खेती होती है। लेकिन Urban Farming कहती है कि शहरों में भी इस तरह की चीज़ तकनीकों का, स्पेस का यूटिलाइजेशन करके आप फार्मिंग कर सकते हैं। इसमें आप मत्स्य पालन भी कर सकते हैं, वानिकी फॉरेस्ट्री भी कर सकते हैं, बाकी जो है आप पशुपालन हो, एक्वाकल्चर यानी कि जलीय कृषि हो, साथ में बागवानी को भी शामिल कर सकते हैं। समझ गए। अगर Urban Farming क्या है, कभी इस तरह का क्वेश्चन prelims में पूछा जाता है तो आपको क्लियर होना चाहिए कि ना सिर्फ आप खाद्यान्नों के उत्पादन की बात कर रहे हैं, बल्कि जो एग्रीकल्चर या फूड प्रोसेसिंग सेक्टर से रिलेटेड अन्य गतिविधियां हैं उनकी भी बात आप इसमें करते हैं।
इससे देखिए बेनिफिट क्या होगा, खाद्य सुरक्षा में वृद्धि होगी, अभी आप पूरा का पूरा गांव पे डिपेंड है, ठीक है। दूसरा क्या है, सार्वजनिक स्वास्थ्य को बढ़ावा मिलेगा, पर्यावरण स्वच्छ होगा तो हेल्थ आपकी अच्छी होगी, दिल्ली दिल्ली में जो स्मोक हम पीते रहते हैं वो थोड़ा कम होगा और कार्बन उत्सर्जन को कम करने में सहायक होगा, ठीक है, ये आप समझ गए। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक देखिए, जो भारतीय हीरा उद्योग है ये चर्चा में है। देखिए रशिया यूक्रेन विवाद जो हो रहा है ना, ये मैंने आपको बहुत बार समझाया है कि हर सेक्टर पर कहीं ना कहीं अपना प्रभाव जो है छोड़ रहा है। तो इसी तरह की एक जो चीज़ है वो है भारतीय हीरा उद्योग। देखिए अमेरिका और यूरोपियन यूनियन ने रूस पर कड़े प्रतिबंध आरोपित कर दिए हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से जो भारत का हीरा पॉलिश उद्योग है उस पर संकट आ गया है और भारत का निर्यात जो है इससे प्रभावित हो सकता है। क्यों? देखिए जो भारत को कच्चा हीरा मिलता है उसका एक महत्वपूर्ण स्रोत है। देखिए भारत क्या करता है, दुनिया में जितना भी हीरा बेसिकली आयात हो रहा है उसकी कटाई और पॉलिश का काम हो रहा है, करीब 80-90% वो भारत से होता है। यानी कि भारत का जो हीरा उद्योग है वो कम्प्लीटली एक्सपोर्ट पे डिपेंड एक ट्रेड है। लेकिन जो कच्चे हीरे हैं वो तो यहीं से आते हैं। तो देखिए जो रेटिंग एजेंसी क्रिसिल है वो ये कहती है रूस की जो सबसे बड़ी हीरा खनन कंपनी है जिसका नाम है अलरोसा, वो लगभग 30% कच्चे हीरे की आपूर्ति करती है। तो ये कच्चा हीरा कहाँ आता है? इंडिया में आता है। इंडिया क्या करता है, इसकी कटिंग करता है, पॉलिश करता है, इसको एक पर्टिकुलर शेप वगैरह में लेके आता है, फाइन हीरा बनाता है और फिर उसका एक्सपोर्ट करता है। लेकिन अगर हमें कच्चा माल ही नहीं मिलेगा तो हमारा जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है हीरे की उस पर जो है फ़र्क पड़ेगा। हालांकि ध्यान रखिएगा अब ये जो अलरोसा कंपनी है इस पे प्रतिबंध नहीं लगाया गया है, लेकिन जो स्विफ्ट के तहत बैन लगाया गया है, स्विफ्ट पे एक डिटेल वीडियो हम बना चुके हैं, उसको आप देख लीजिएगा। स्विफ्ट पे की वजह से रूस के सेंट्रल बैंक पे दो और बैंकों पे जो बैन लगाया गया है उससे देखिए व्यवधान हो सकता है आपूर्ति में। अगर बात करें हमारे देश से जेम्स एंड ज्वेलरी का जितना भी एक्सपोर्ट होता है, आपने देखा होगा जब इकोनॉमिक सर्वे हमने डिस्कस किया था कि हमारे यहाँ जेम्स एंड ज्वेलरी एक इंपॉर्टेंट कमोडिटी है जिसका हम ट्रेड करते हैं, तो इसमें से भी 50% केवल डायमंड होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। देखिए पाल धादव नरसंहार ये न्यूज़ में है। देखिए इस नरसंहार को अभी कितने सौ वर्ष पूरे हुए हैं, एक तो ये इसलिए न्यूज़ में है, दूसरा ये बहुत ज़्यादा चर्चा में इसलिए भी है कि गुजरात ने इस बार जो गणतंत्र दिवस की झांकी निकाली थी वो पाल धादव नरसंहार पर ही बेस्ड थी। देखिए गुजरात सरकार ने इसे जलियांवाला बाग हत्याकांड नरसंहार के जैसे वर्णित किया है। ये हुआ क्या, कब था और क्या था? तो देखिए बेसिकली 7 March 1922 को साबरकांठा जिले के जो पाल चितरिया और ददगांव गांव हैं वहां पर ये नरसंहार हुआ था। दरअसल अमलकी एकादशी थी, ये आदिवासियों का एक त्योहार होता है जो कि होली से पहले सेलिब्रेट किया जाता है। तो एक पर्सन थे जिनका नाम था मोतीलाल तेजावत, इन्होंने आदिवासियों को जो है इकट्ठा किया और एक ही आंदोलन के हिस्से के रूप में ये सारे के सारे लोग जो हैं एक नई थी हेयर नदी उसके किनारे इकट्ठे हो गए और फिर इन्होंने भू राजस्व लगाने के विरोध में, अंग्रेजों की नीतियों के विरोध में जो है आंदोलन करना शुरू कर दिया। 2000 भील आदिवासी थे, उन्होंने तेजावत के नेतृत्व में जो है धनुष बाण उठा लिए। बदले में अंग्रेजों ने उन पर गोलियां चला दी थी जिसमें लगभग 1000 आदिवासी मारे गए थे। तो इस वजह से देखिए काफ़ी बड़े लेवल पे आदिवासियों को अंग्रेजों की तरफ से मारा गया था। तो बहुत दुख वाली ये एक घटना है। अगर बात की जाए पाल दादव नरसंहार के रूप में जो मोतीलाल तेजावत हैं, तो आदिवासी लोग जो है इन्हें गांधी के रूप में जानते हैं या फिर इन्हें आदिवासियों का गांधी भी कहा जाता है। तो इतना आप ध्यान रखिएगा, ये नेम इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, VVPAT. ये न्यूज़ में है। देखिए सुप्रीम कोर्ट में एक जनहित याचिका दायर की गई थी जिसमें ये कहा था कि भाई आपने निर्णय देकर पहले ये कह दिया था कि जिस निर्वाचित क्षेत्र में वोटिंग हो रही है ईवीएम के थ्रू, वहाँ के 5 ईवीएम का VVPAT की भी गणना की जाए, उस 5 को बढ़ाकर 25 कर दें। देखिए होता क्या है, अब ईवीएम के द्वारा वोटिंग होती है और ईवीएम पर जो भी पार्टी हारती है वो आरोप लगा देती है कि यहाँ इसमें जो है कुछ छेड़खानी हुई है। तो फिर क्या हुआ, निर्वाचन आयोग की तरफ से VVPAT करके एक सिस्टम लगाया गया जिसमें क्या होता है, जब आप ईवीएम के थ्रू किसी पर्टिकुलर पार्टी को वोट करते हैं तो एक पर्ची जो है छप जाती है जिसपे जिस दल के आपने व्यक्ति को वोट किया है उसका दल का नाम, उस व्यक्ति और उसका चुनाव चिन्ह ये जो है छप जाता है, वो पर्ची जो है गिर जाती है एक साइड वाली मशीन में। तो अगर कभी आपको डाउट हो कि मैंने मत किसी और को दिया है लेकिन ईवीएम में कुछ गड़बड़ है, तो आप जो है वहाँ के अधिकारी से निवेदन कर सकते हैं कि मुझे मेरा VVPAT वाली पर्ची दिखा दी जाए ताकि मैं ये सुनिश्चित कर सकूं कि मेरी वोट किसको गिरी है। एक तो इसका काम ये है, दूसरा VVPAT का काम ये है, मान लीजिए ईवीएम से पचास हज़ार मत किसी को मिले, बीस हज़ार किसी को मिले मिले वो लोग आपस में ये कहें कि भाई हमें विश्वास नहीं है, हमें जो है इन मतों को क्रॉस चेक करना है, तो अब क्या करेंगे, VVPAT की जितनी भी पर्चियाँ निकली थी उन सब की मैनुअली काउंटिंग करते हैं और क्रॉस चेक कर लेते हैं कि ईवीएम के थ्रू अगर पचास हज़ार वोट थे तो क्या पर्चियों से भी उतने ही हो रहे हैं। तो ये दो पर्पस के लिए काम आती है। तो इसीलिए एक जनहित याचिका दायर की गई जिसमें ये कहा गया कि पाँच की जगह पच्चीस जो निर्वाचन स्थल होंगे वहाँ की VVPAT की जो है काउंटिंग आप करवाइए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसको मना कर दिया। तो ये न्यूज़ में है। तो VVPAT का देखिए फुल फॉर्म क्या होता है, मतदाता सत्यापन पर्ची ऑडिट ट्रेल। ये क्या करती है, ये मतदाताओं को प्रतिपुष्टि प्रदान करने का एक तरीका जो है देती है, तो इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक की तरफ हम चलते हैं। अच्छा, मुझे एक कमेंट आया था कि मैं थोड़ा तेज पढ़ा देती हूँ, तो आप मुझे फीडबैक देकर बताइएगा कि जो स्पीड है हमारी पढ़ाने की वो आप लोगों को समझ आती है, इसको कम या ज़्यादा करने की आवश्यकता तो नहीं है, आप मुझे फीडबैक दे सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, समकारी लेवी, जिसको इंग्लिश में इक्वलाइजेशन लेवी भी कहते हैं। देखिए अभी क्या हुआ कि 2016 में 6% की इक्वलाइजेशन लेवी लगाने वाले पहले देशों में से भारत जो है एक था। दरअसल क्या हुआ है, भारत ने ग्राहकों को ऑनलाइन सामान और सेवाएं प्रदान करने वाली जो दो हजार दो करोड़ रुपए से अधिक की वार्षिक आय वाली विदेशी कंपनियां हैं उन पर एक डिजिटल टैक्स लगाना शुरू कर दिया है। समझते हैं, कुछ कंपनियां हैं वो विदेशी हैं, दो करोड़ रुपए से ज़्यादा का उनका जो है वार्षिक आय होती है, वो भारत में कुछ प्रोडक्ट भी सेल करती हैं, सर्विसेज भी देती हैं। तो अब देखिए भारत की जो कोई कंपनी होती है उस पर तो कॉरपोरेशन टैक्स लगता है और बहुत सारे टैक्स लगते हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट में, लेकिन बाहर की कंपनी ये कह के कि हम तो बाहर के देश की हैं और हमारे ऊपर टैक्स लगाने का अधिकार उन्हीं लोगों का है, वो बच जाती थी। इससे एक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं हो पाता था। तो गवर्नमेंट ने यहाँ की वाली जो कंपनियाँ और विदेशी जो कंपनियाँ उनको एक समान लेवल, एक इक्वल करने के लिए इक्वलाइजेशन लेवी नाम का टैक्स लगाना शुरू कर दिया। अप्रैल 2020 से डिजिटल टैक्स के रूप में ये लागू है। तो अभी देखिए एक बेसिकली वो हुआ था, आ, मैं आपको बता देती हूँ, एक सम्मेलन हुआ था जहाँ पर जो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन है उन्होंने ये कहा कि हमारा ये जो इक्वलाइजेशन लेवी लगाने का फैसला है ये जो है एकदम सही है, ठीक है। अब एक, एक दो, एक दो एक्सेप्शंस आपको ध्यान रखने पड़ेंगे। एक तो ये याद रखना है कि जो भारतीय इकाइयों के माध्यम से बिक्री करती है, है तो वो ऑफशोर वाली कंपनी ही, लेकिन या तो उनका स्वामित्व भारतीय कंपनी पर है, ठीक है, या फिर क्या बोलते हैं भारतीयों की हिस्सेदारी उसमें ज़्यादा है। तो अगर भारतीय इकाइयों के माध्यम से कोई बिक्री करती है तो उसे ई कॉमर्स, उस ई कॉमर्स को इस टैक्स का भुगतान नहीं करना पड़ता, ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा। यानी कि या तो भारतीय निवासी के पास किसी की ओनरशिप है या फिर भारतीय कंपनी के पास किसी बाहरी कंपनी की ओनरशिप है, तो उसको जो रेगुलर टैक्स वाला काम है उसी में जो है बेसिकली टैक्स लगेगा। ये जो आप कह सकते हैं डिजिटल टैक्स या फिर आप कह सकते हैं ऑनलाइन टैक्स या इक्वलाइजेशन लेवी, ये उसको भुगतान नहीं करना पड़ता। ठीक है, इतना आप समझ गए। अब नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है उस पर हम आ जाते हैं। देखिए, खाद्य तेल की कीमतें ये भी बढ़ रही हैं। कल की वीडियो में भी मैंने आपको बताया था, जिसमें हमने डिस्कस किया था कि एक ऑयल क्राइसिस जो है फेस करना पड़ेगा दुनिया को, और साथ में दुनिया में एक इन्फ्लेशन भी आने वाली है, ऐसा जो है अनुमान लगाया गया है। तो इसमें ना सिर्फ क्रूड ऑयल की कीमतें बल्कि जो बाकी कमोडिटीज़ हैं उनकी कीमतों में भी वृद्धि होगी। तो ऐसा ही देखिए खाद्य तेल की कीमतें ये न्यूज़ में है। देखिए यूक्रेन में जो युद्ध जारी है उसकी वजह से खाद्य तेलों सहित बहुत सारी वस्तुओं की कीमतों में लगातार वृद्धि हो रही है। ठीक है, अब यहाँ पे बताया गया कि जो भारत है उसमें अगर सूरजमुखी के तेल की बात की जाए तो जो घरेलू उत्पादन है वो मांग का एक चौथाई से भी कम है। यानी कि आपको अगर 100 की रेंज में तेल चाहिए तो आप उसका वन बाय फोर्थ पच्चीस ही उत्पादित कर पा रहे हैं, बाकी का जो बचता है पिछहत्तर वो आपको क्या करना पड़ रहा है, वो आपको आयात करना पड़ रहा है। तो अगर तेल की कीमतें वहाँ बढ़ जाएंगी तो इंडिया में क्या है, आयातित इन्फ्लेशन हो जाएगा। ये जो इम्पोर्ट इन्फ्लेशन होती है ये कॉन्सेप्ट मैंने कल की वीडियो में आपको डिस्कस कर दी है। और देखिए ये जो सूरजमुखी का तेल है इसकी भी अधिकांश आपूर्ति कहाँ से होती है, यूक्रेन से होती है, तो डिस्टर्ब होना तो है ही। अब भारत की अगर टोटल एडिबल ऑयल की बात करें तो अपनी ज़रूरतों का लगभग 60% जो है ऑयल भारत इंपोर्ट करता है। इतना ज़्यादा हम डिपेंड है। ऑयल के मामले में भारत की किस्मत थोड़ी ख़राब है, हम ना सिर्फ क्रूड ऑयल इंपोर्ट करते हैं बल्कि हम एडिबल ऑयल भी इंपोर्ट करते हैं। दोनों ही चीज़ों की खपत हमारे यहाँ ज़्यादा है। मतलब भारत वाले जो लोग हैं वो ऑयल को लेके तो भैया प्रेम करते हैं। अब अगर देखिए बात करें इंडोनेशिया और मलेशिया से जो है पॉम तेल, ब्राज़ील और अर्जेंटीना से सोया तेल, रूस और यूक्रेन से सूरजमुखी का तेल जो है इंडिया इंपोर्ट करता है। वेरी इंपॉर्टेंट डाटा है, इसको ध्यान रखिएगा। अगर भारत में बात की जाए तो सबसे बड़ी तिलहन फसल कौन सी है, तो वो सोयाबीन है, इसको आप ध्यान रखिएगा। तो इतना आपने समझ लिया। अब बेसिकली एक और चीज़ समझ लेते हैं कि जो ऑयल है उसकी प्राइमरी सोर्स कौन सी है और सेकेंडरी सोर्स कौन सी है। तो देखिए प्राथमिक स्रोत में सोयाबीन, रेपसीड जिसको सफ़ेद सरसों भी बोलते हैं, सरसों, मूंगफली, सूरजमुखी वगैरह आते हैं, नाइजर आता है। अगर सेकेंडरी सोर्स की बात की जाए तो ताड़ का तेल, नारियल, चावल की भूसी, कपास के बीज और जो वृक्ष उत्पादित तिलहन होते हैं वो आ जाते हैं। यूपीएससी एडिबल ऑयल्स को लेकर क्वेश्चन पूछती रहती है। ये लास्ट टाइम भी बहुत इंपॉर्टेंट था, ये इस बार भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हमारे यहाँ गवर्नमेंट बहुत कोशिश करती है कि घरेलू उत्पादन जो है इसका बढ़ाया जा सके और इम्पोर्ट पर अपनी जो है निर्भरता कम की जा सके। इसके लिए बहुत सारे इनिशिएटिव भी गवर्नमेंट की तरफ से चलाए गए हैं। देखिए न्यूज़पेपर में न्यूज़ दी गई है, 9 मार्च की ये न्यूज़ है कि Russia Ukraine war, not just petrol and diesel, cooking oil price में शूट अप। ठीक है, तो इसको आप जो है ध्यान रखिएगा। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है BBIN मोटर वाहन समझौता। BBIN की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी, तो देखिए बांग्लादेश, भारत, नेपाल और भूटान, इन चारों कंट्रीज ने मिलके एक समझौते पे साइन किए थे, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि भाई एक देश के जो कार्गोज होंगे वो दूसरे देश में जो है कुछ शर्तों के साथ जा सकेंगे, मतलब आप आवाजाही को थोड़ी सुगम बनाने की बात कर रहे हैं। लेकिन जो भूटान था वो इस समझौते से पीछे हट गया था। उसने कारण दिए थे कि बहुत ज़्यादा मोटर वाहनों के आवागमन से हमारे यहाँ का जो पर्यावरण है उसमें डिस्टर्बेंस होगी, तो वो पीछे हट गया था। तो अब देखिए बांग्लादेश, भारत और नेपाल तीन ही देश रह गए हैं। और बेसिकली अभी एक बैठक आयोजित हुई थी जिसलिए न्यूज़ में है, और यहाँ पे वस्तुओं और व्यक्तियों की मुक्त आवाजाही पर जो है बात करने के लिए ये बैठक हुई थी। होता क्या है, एक सदस्य देश दूसरे देश में जो पंजीकृत वाहन है उनको कुछ नियमों और शर्तों के साथ अपने क्षेत्र में प्रवेश करने की अनुमति जो है दी जाएगी। इसको समर्थन अगर बात की जाए इंटरनेशनल लेवल पे कौन कर रहा है, तो जो एशियाई विकास बैंक है उसके अंदर जो दक्षिण एशियाई उपक्षेत्रीय आर्थिक सहयोग कार्यक्रम है वो जो है हेल्प कर रहा है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। बस आपको ये याद रखना है मोटर वाहन समझौता में कंप्लीटली जो है चीज़ें ओपन नहीं कर दी गई हैं, कुछ शर्तों के साथ, कुछ लाइसेंस के साथ जो है आवागमन को सुगम बनाने की बात हो रही है। नेक्स्ट टॉपिक पे आ जाइए, SLINEX नौसेना अभ्यास। तो किस किस के बीच में हुआ है? भारत और श्रीलंका के बीच में है। ठीक है, क्या है? द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास है। कौन सा संस्करण है? तो नौवां संस्करण है। कहाँ पे हुआ है? विशाखापत्तनम में हुआ है, इतना ध्यान रखिएगा। इसके अलावा और कौन से अभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच में होते हैं? एक मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास होता है, एक दोस्ती त्रिपक्षीय अभ्यास होता है। किस किस के बीच में? भारत, मालदीव और श्रीलंका के जो तट रक्षक बल होते हैं उनके बीच में होता है। इतना आप समझ गए। अब आ जाइए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, स्टार्टअप ग्राम उद्यमशीलता कार्यक्रम। ठीक है, तो देखिए ये किस, ये जो योजना है ये उपघटक है किसकी? जो दीनदयाल अंत्योदय योजना है उसका भी जो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन है उसका ये उपघटक है, इसके रूप में शुरू किया गया। क्या होगा? उद्यमों को बढ़ावा देने के लिए, वित्तीय सहायता देने के लिए, व्यवसाय प्रबंधन के लिए, सॉफ्ट स्किल्स को जो है डेवलप करने के लिए, ट्रेनिंग देने के लिए और साथ में स्वरोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए इस इनिशिएटिव को गवर्नमेंट लेके आई है। इसको टेक्निकल हेल्प किसकी दी जाएगी? तो जो भारतीय उद्यमिता विकास संस्थान अहमदाबाद है उसके द्वारा बेसिकली इसको मदद दी जाएगी। शॉर्ट में इसको बोलते हैं एस वी ई पी। देखिए एस वी पी व्यक्तिगत और समूह दोनों तरह के उद्यमों को बढ़ावा देता है। मुख्य रूप से मैन्युफैक्चरिंग, ट्रेड और सर्विसेज के उद्यमों को स्थापित करने को ये जो है बढ़ावा देता है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? सामुदायिक संसाधन व्यक्ति यानी कि उद्यम संवर्धन का एक ऐसा पूल विकसित करना है ये क्या होगा, एक आसान भाषा में आपको समझाती हूँ, मुश्किल लैंग्वेज में नहीं जाते हैं। ठीक, स्थानीय व्यक्तियों को ट्रेन करके उनका एक पूल बनाया जाएगा जो ग्रामीण उद्यमों की स्थापना करने में मदद करेंगे, है ना। यानी कि हम, हम कुछ ऐसे लोग बना रहे हैं जो बाकी लोगों को भी हेल्प करें, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है करेवा निक्षेप। ये देखिए जम्मू कश्मीर का एक मैप, मैप यहाँ पे दिया गया है। ये यहाँ पर आप देख रहे हैं येलो कलर से, ये पीर पंजाल रेंज है, ये काराकोरम रेंज है, यहाँ पे लद्दाख रेंज है और ये जो है जास्कर रेंज है, ठीक है। ये अपना ध्यान रखिएगा। तो ये रेंज जो है कई बार इस सीक्वेंस में जो है पूछ ली जाती है, तो आपको पता होनी चाहिए। देखिए जम्मू कश्मीर में डेवलपमेंट के नाम पर इस मिट्टी को बहुत हानि हो रही है जिसका नाम है करेवा। ये इसीलिए न्यूज़ में है। दरअसल ये क्या है, बहुत ज़्यादा उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी है, ठीक है, और ये वहाँ के डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ की वजह से जो है नष्ट हो रही है। कृषि और पुरातात्विक दोनों ही इसके महत्व है, लेकिन इसके बावजूद निर्माण कार्यों के लिए इस मिट्टी को खोदा जा रहा है। देखिए इसका करेवा का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ऊपर उठी हुई समतल भूमि। और कैसे मिट्टी डेवलप हुई है, जब आप उसको समझ जाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा इसका नाम ऊपर उठी हुई समतल भूमि क्यों रखा गया है। इसके अलावा देखिए सबसे पहले इस वर्ड का प्रयोग 1959 में गॉडविन ऑस्टिन के द्वारा किया गया था। बेसिकली देखिए हुआ क्या था, कश्मीरी घाटी जो है वो महान हिमालय और जो कश्मीर हिमालय की पीर पंजाल रेंज है इसके बीच में अवस्थित है, यानी कि करीब ये वाला जो एरिया है, ठीक है, ये वाला एरिया आपका कश्मीर घाटी कहलाता है। किस किस के बीच में, महान हिमालय और साथ में पीर पंजाल रेंज के बीच में। जब पीर पंजाल पर्वत पर्वत ऊपर उठा तो यहाँ पे जो बहने वाली नदियाँ थी उनका क्या है, रास्ता अवरुद्ध हो गया। तो बेसिकली पूरी कश्मीर घाटी एक बड़ी झील के रूप में जो है बदल गई। बाद में धीरे धीरे क्या हुआ, इस झील में जो हिम नदी निक्षेप होते थे उनका जमाव होना शुरू हो गया और एक विशाल झीलीय मैदान का, जिसको बेसिकली एक वर्ड इंग्लिश का होता है जो मुझे फिलहाल याद नहीं आ रहा, वो बोलते हैं, एक आप हिंदी में याद रखिए, एक विशाल झीली मैदान का निर्माण हो गया। बाद में जब इस मैदान से पानी निकल गया तो मैदान के अंदर जो असंगठित निक्षेप थे, जो अभी ढंग से जमे नहीं थे, वो बचे रह गए। और उन्हीं असंगठित निक्षेपों के अंदर क्या क्या था, कुछ कंकड़ थे, कुछ गाद थी, ठीक है, कुछ महीन कण थे। तो उन सबको मिलाकर ही करेवा निर्माण के रूप में जाता है और वही मिट्टी जो है जलोढ़ मिट्टी के रूप में जानी जाती है, जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, और अभी डिस्ट्रक्शन की वजह से न्यूज़ में है।
नेक्स्ट टॉपिक देखिए, जो राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम, ये न्यूज़ में है। देखिए 500 करोड़ रुपए की प्रारंभिक अधिकृत शेयर पूंजी के साथ जो राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण है वो भारत सरकार की पूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी होगी। कंप्लीटली ऑनरशिप किसकी होगी? तो गवर्नमेंट की होगी। ठीक है, ये क्या करेगी, जो केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम होते हैं, जो हमारे सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस होते हैं, वो जब बनने वाले होते हैं वो बहुत सारी भूमि का अधिग्रहण कर लेते हैं, लेकिन वो सारी भूमि यूज नहीं कर रहे होते, तो उसमें से कुछ भूमि जो है वेस्ट पड़ी रहती है, जो उनके स्वामित्व में है लेकिन उसका यूज कुछ नहीं हो रहा। तो उस भूमि को जो है ये निगम अपने साथ ले लेगा और फिर इस भूमि का जो है बेटर यूटिलाइजेशन वो करेगा। तो यही लिखा है कि अतिरिक्त भूमि और भवनों का मुद्रीकरण जो है किया जाएगा। तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो है खदान और खनिज अधिनियम। देखिए, कुछ मेटल्स और मिनरल्स पर रॉयल्टी के बारे में स्पष्टीकरण देने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया है, खान और खनिज विकास व नियमन अधिनियम 1957 इसकी दूसरी अनुसूची में संशोधन जो है किया है। देखिए यहाँ पे कुछ जो है मेटल्स मिनरल्स बताए हुए हैं, जैसे कि एमलॉड है, प्लेटिनम समूह की कुछ धातुएं हैं, मॉलिब्डेनम है। अब इन पे जो है रॉयल्टी को जो है गवर्नमेंट की तरफ से स्पष्ट कर दिया गया है। तो इस एक्ट को और इसकी अनुसूची को आप जो है ध्यान रखिएगा। कुछ डिटेल्स देख लेते हैं, खनन से संबंधित कुछ प्रावधान हम देख लेते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में हमें सातवीं अनुसूची के अंदर तीन जो है सूचियां दी गई हैं। एक होती है आपकी राज्य सूची, केंद्रीय सूची और दूसरी होती है आपकी समवर्ती सूची। तो जो अनुसूची दो यानी कि जो राज्य सूची है उसकी एंट्री नंबर जो तेईस है वो राज्य सरकार को अपनी सीमाओं के भीतर स्थित खनिजों को अपने स्वामित्व में लेने का अधिदेश दिया गया है। जो अनुसूची वन है यानी कि केंद्रीय सूची है उसकी एंट्री नंबर 54 वो ये कहती है कि जो केंद्र सरकार होगी वो इस जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन होते हैं उनके भीतर खनिजों को अपने स्वामित्व में लेने का अधिदेश दिया गया है। तो यहाँ से एक बात क्लियर हो जाती है, स्टेट गवर्नमेंट के अंदर जो खनिज हैं उन पे स्टेट गवर्नमेंट का राइट होता है और जो हमारे अपतटीय खनिज है, इकोनॉमिक जोन में जो खनिज है उन पे जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का राइट होता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसके बाद देखिए mines act changed for fixing royalty for precious metals, ये नौ मार्च की न्यूज़ है। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पे आ जाते हैं जिसका नाम है परम गंगा। देखिए परम गंगा राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत 1.66 पेटाफ्लॉप्स, जिसमें सुपर कंप्यूटर की स्पीड मापी जाती है, कि सुपर कंप्यूटिंग क्षमता वाला कहाँ पे स्टैब्लिश किया गया है, आईआईटी रुड़की में। ठीक है, डिजाइन किसके द्वारा किया गया है, तो सीडेक के द्वारा इसको डिजाइन जो है किया गया है। अब देखिए राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के बारे में हमने पहले भी पढ़ा है और आज की स्लाइड में फिर से मैंने इसके बारे में आपको नॉलेज जो है दी है, आप इसको देख लीजिएगा।
अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, नारी शक्ति पुरस्कार। देखिए, हर साल अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर राष्ट्रपति जी के द्वारा कुछ सम्मानित महिलाओं को ये पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। महिला सशक्तिकरण पर एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो हमने बनाकर अपलोड की हुई है, जहां पे हमने बहुत डिटेल में जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग चीज़ों को डिस्कस किया, उसको आप देख लीजिएगा। तो देखिए, इन राष्ट्रीय पुरस्कारों की घोषणा महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा प्रतिष्ठित महिलाओं को, संगठनों को और संस्थानों को जो है की जाती है। तो सिर्फ इंडिविजुअल्स को नहीं बल्कि संगठन और संस्थानों को भी की जाती है। देख लिए, महिला सशक्तिकरण की दिशा में जिसने उत्कृष्ट काम किए हो उनको दिया जाता है। आवेदक की आयु कम से कम 25 वर्ष होनी चाहिए और उससे जो है अगर संस्थान है तो कम से कम पाँच साल का रिलेवेंट एक्सपीरियंस जो है उनके पास होना चाहिए। इसके अलावा देखिए और पुरस्कार दिए जाते हैं, जैसे माता जीजाबाई पुरस्कार, महिलाओं को सेवाएं और सुविधाएं प्रदान करने के लिए जो सर्वश्रेष्ठ शहरी स्थानीय निकाय होते हैं वो उनके उनको ये पुरस्कार जो है दिया जाता है। ठीक है, फिर है रानी गैडिनलियू पुरस्कार। ठीक है, देखिए महिला कल्याण के लिए जो उत्कृष्ट कार्य करने वाले सर्वश्रेष्ठ नागरिक समाज संगठन सीएसओ होते हैं उनको ये पुरस्कार दिया जाता है। रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार, तो महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में जो रिसर्च और डेवलपमेंट को में काम करते हैं उन सर्वश्रेष्ठ संस्थानों को यह पुरस्कार दिया जाता है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद देखिए ये कुछ महिला हैं जिनको इस बार 2022 में पुरस्कार दिया गया है। इसके बाद चंद्रमा पर ऑर्गन 40 की खोज पहली बार की गई है, भारत के चंद्रयान 2 के द्वारा ये की गई है। तो देखिए हाल ही में चंद्रयान 2 पर जो स्पेक्ट्रोमीटर था जिसका नाम था चंद्राज एटमॉस्फेरिक कंपोजिशन एक्सप्लोरर 2, इसके द्वारा नोबल गैसों में से एक ऑर्गन 40 की पहली बार चंद्रमा पर जो है खोज की गई है। अगर हम चंद्रयान 2 के बारे में बात करें तो ये एकीकृत थ्री इन वन जो है अंतरिक्ष यान है। इसमें एक ऑर्बिटर, एक लैंडर जिसका नाम था विक्रम और चंद्रवीय चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव का पता लगाने वाला एक प्रज्ञान नाम का रोवर भी था। ठीक है, लैंडर जो है विफल हो गया था। ये चंद्रमा की खनिज संरचना का पता करेगा, साथ में पता करेगा कि चंद्रमा की सतह पर कितना पानी है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं तो ई बिल प्रणाली। तो देखिए launch of e bill system by जो हमारी श्रीमती निर्मला श्री सीतारमन है, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर है। देखिए जो छियालीसवां सिविल लोक लेखा दिवस हुआ, इसके अवसर पर इस प्रणाली का शुभारंभ किया गया। अगर बात की जाए तो ई वे ई बिल प्रोसेसिंग सिस्टम क्या होता है, कागज के पारंपरिक उपयोग के बजाय बिलों के डिजिटल रूप में लेन देन करने का एक तरीका है। तो देखिए क्या होती है, गवर्नमेंट अपने सारे बिल क्या करती है, पेपर फॉर्म में देती थी, सीआईसी उन पर ठप्पा लगाया जाता था, सिग्नेचर किए जाते थे। अब गवर्नमेंट जो है अपने सारे बिलिंग को पेपरलेस करने की तरफ जो है बढ़ रही है। इसी से रिलेटेड ये न्यूज़ है। इससे क्या होगा, देखिए बजट 2022 में इसकी घोषणा की गई थी, ठीक है, और 1 मार्च 1976।
यब तब से भारतीय जो सिविल लेखा सेवा है आईसीएस है, उसकी वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए हर साल ये नागरिक लोक लेखा दिवस जो है मनाया जाता है। अब देखिए इलेक्ट्रॉनिक रूप से बिलिंग अगर सरकार करेगी तो वो अपने जो ग्राहक होंगे उनको बिल जो है ऑनलाइन ईमेल के माध्यम से या फैक्स वगैरह के माध्यम से जो है दे पाएगी। फैक्स में तो फिर भी पेपर वर्क हो जाता है, ईमेल मैसेजेस वगैरह के जरिए, ठीक है। तो ये हो गया। नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं तो देखिए पहला virtual smart grid knowledge centre ये जो है स्टैब्लिश किया जा रहा है, आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम के तहत इसको बनाया गया है। ये जो पहल है, ये जो स्मार्ट ग्रिड प्रौद्योगिकियां होती हैं उसमें नवाचार, उद्यमिता और अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए किया गया है और विश्व लेवल पर एक उत्कृष्टता केंद्र के रूप में इसको स्थापित किया जाएगा। देखिए जो बिजली का वितरण क्षेत्र होता है ना, वहाँ पे इस सेंटर का बहुत सारा उपयोग है। देखिए पिक्चर से देखिए आप, ये एक स्मार्ट ग्रिड है, ठीक है, यहाँ पे न्यूक्लियर पावर प्लांट है, फिर मान लीजिए ये आपका सोलर पावर है, विंड पावर है, ठीक है, कुछ आपका जो है हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर है, ठीक है, इस तरह तो सारे के सारे पावर्स क्या आपस में ग्रिड से कनेक्टेड है। अब ये ग्रिड स्मार्टली काम करेगा, कब कितना लोड है उसके हिसाब से लोड को कम ज़्यादा करना, स्विचिंग करना, एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिशन लाइनों को देखना, तो ये सारा जो है स्मार्ट ग्रिड के जरिए होगा। मानेसर हरियाणा में पावर ग्रिड केंद्र के भीतर जो है इसको स्थापित किया गया है और ये अपनी तरह की एक नई पहल है। स्मार्ट ग्रिड ऑटोमेशन, संचार, आईटी सिस्टम का साथ एक क्या है, विद्युत ग्रिड है जो उत्पादन से खपत के बिंदुओं तक बिजली के प्रवाह पर निगरानी रखेगा, बिजली के प्रवाह को नियंत्रित करेगा या फिर रियल टाइम में उत्पादन से मेल खाने वाले हिसाब से लोड को जो है कम या ज़्यादा करेगा। मेरे हिसाब से चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। तो यहाँ तक हमारा वीडियो था आज का और मुझे उम्मीद है कि आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। और अगर आपको चीज़ें समझ में आई हैं तो मेरी स्टार्टिंग में की गई रिक्वेस्ट को आप ध्यान रखिएगा, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तो मेरी पूरी SANSKRITI IAS टीम की तरफ से आप सभी का बेहद धन्यवाद। नमस्कार।